टिट फॉर टैट यानी कि जैसे को तैसा, ये है आज की इंग्लिश की स्टोरी। इस स्टोरी को करेंगे हिंदी में ट्रांसलेट और स्टोरी की हेल्प से आप इंग्लिश के हर एक स्ट्रक्चर को बारीकी से सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। इसके साथ ही साथ कई सारे इंग्लिश के नए वर्ड मीनिंग भी यहाँ पर आप सीखेंगे और जो ग्रामर का पार्ट है उसको भी कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टिट फॉर टैट यानी जैसे को तैसा। क्या है ये story? Ramdas had a cow. किसी के पास कुछ होना तो हम हैज़ have had का प्रयोग करते हैं। प्रेजेंट में किसी के पास कुछ है, स्टेट ऑफ पोजीशन बताने के लिए किसी के अधिकार में कुछ है तो हम हैज़ हैव का प्रयोग करते हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। और पास्ट में किसी के पास कुछ था तो हैड का प्रयोग करेंगे। तो सिंपल पास्ट का वाक्य है Ramdas had a cow. Ramdas के पास क्या थी? एक गाय थी। तो यहाँ पर हेड के बाद में कोई मेन वर्ब नहीं, मुख्य क्रिया नहीं है। He was not in position, यहाँ पर वॉज का प्रयोग किया है, सिंपल पास्ट का ये वाक्य है। वॉज वर का प्रयोग कर कर सिंपल पास्ट में और इज एम आर का प्रयोग कर कर सिंपल प्रेजेंट में हम जो है सब्जेक्ट की स्टेट अवस्था के बारे में बात कर सकते हैं। यानी कि वॉज के बा-, बाद में या वर के बाद में जो है कोई मेन वर्ब यानी कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होगा, ये विदाउट एक्शन वाला सेंटेंस रहेगा। तो he was not in position, position मतलब इस स्थिति में होना, किस स्थिति में नहीं था, टू फीड कराने के लिए, फीड यानी खिलाना, भोजन खिलाना, खाना खिलाना, हर किसे काऊ को जो है फीड कराना, उसको खाना देना, भोजन देना, उसकी अवस्था में वो नहीं था, ऐसी पोजीशन में नहीं था। तो यहाँ पर कोई एक्शन की बात नहीं की गई है। ये जो टू प्लस फीड है ना, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसको इन्फिनेटिव कहते हैं। यहाँ पर टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होकर कई सारे सेंटेंसेस में आपको इन्फिनेटिव नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पर जो देख रहे हैं आप टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये पोजीशन है ना, नाउन है, नाउन के बाद इस इन्फिनेटिव का प्रयोग हुआ है। तो ऐसे करके जैसे जैसे सेंटेंसेस में इन्फिनेटिव आए तो वहाँ पर आप पहचान करने की कोशिश करें कि ये इन्फिनेटिव किस पर्पज़ से आया है। फिर आगे चलते हैं। So he sold the cow, so he sold, sell की यहाँ पर ये, अ, सेकंड फॉर्म है, यानी सिंपल पास्ट का ही वाक्य है। बेच दिया the cow to Maniram, किसको बेचा? मनीराम को, उसने अपनी गाय को बेच दिया। मनीराम केम, कम की सेकंड फॉर्म, यहाँ पर टू प्रपोजिशन है, ठीक है। His home यानी उसके घर आया, कम की सेकंड फॉर्म, सिंपल पास्ट का वाक्य, विद the cow यानी मनीराम जो है काऊ को लेकर अपने घर आ गया।
आफ्टर वीक्स लेटर यानी कुछ हफ्तों के बाद, the cow gave birth to a calf. Calf का मतलब बछड़ा, गिव बर्थ यानी जन्म देना। किसको जन्म दिया? एक बछड़े को जन्म दिया। गिव की सेकेंड फॉर्म है गिव, गिव बर्थ जन्म दिया एक बछड़े को। तो सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस है। व्हेन रामदास लर्नट, यहाँ पर लर्नट का मतलब पता चलना, जानना या उसे पता लगा। अबाउट ये सेकेंड फॉर्म है लर्न की, तो ये सिंपल पास्ट का वाक्य है। अबाउट इट यानी इसके बारे में, यानी उसने एक बछड़े को जन्म दिया उसकी गाय ने, इस बारे में उस रामदास को पता लगा। ही बिकेम, बिकम की सेकेंड फॉर्म, ग्रीडी यहाँ पर एडजेक्टिव है, हो गया, बन गया। बिकेम का मतलब ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, बिकम की सेकेंड फॉर्म बिकेम, यानी वो लालची बन गया, हो गया। फिर देखें ही वेंट, गो की सेकेंड फॉर्म है वेंट गया, टू यहाँ पर प्रपोजिशन है। He went to the house of Maniram यानी कि मनीराम के घर गया, सिंपल पास्ट का वाक्य। एंड ग्रैब्ड, ग्रैब की ये सेकेंड फॉर्म है, छीन लेना, झपटा मार लेना। द काफ यानी उस काफ को उसने छीन लिया। टू क्लेम इट यानी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो ये इन्फिनेटिव है यहाँ पर। और ये इन्फिनेटिव क्या काम कर रहा है? छीन लिया द काफ, काफ को छीन लिया। क्यों छीन ला? वाई रीज़न टू क्लेम, दावा करा इसके ऊपर, इट यानी उस काफ के ऊपर दावा करा। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं द काफ एक नाउन है, नाउन के बाद यहाँ पर इन्फिनेटिव आया है। व्हेन मनी राम प्रोटेस्टेड, प्रोटेस्ट करना मतलब कि विरोध करना, तो विरोध किया, सिंपल पास्ट का ही वाक्य है, सेकेंड फॉर्म है। अबाउट इट यानी इसके बारे में, ही सैड उसने कहा। अब उसने कहा, क्या कहा? आई हैड सोल्ड, यहाँ पर हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ये पास्ट परफेक्ट का सेंटेंस है। I had sold you only, मैंने तुमको बेची थी, ओनली केवल, द काउ, नॉट नहीं, इट्स ऑफ स्प्रिंग, ऑफ स्प्रिंग का मतलब है वंशज, यानी जो भी इससे, जो इसके काफ हुआ वो, वो मैंने तुम्हें नहीं बेचा। द इशू टुक, टेक की सेकेंड फॉर्म, एन अगली टर्न, बुरा टर्न मोड़ ले लिया, टेक की सेकेंड फॉर्म टुक। एक ये जो इशू था, इशू का मतलब मुद्दा, इस मुद्दे ने जो एक बुरा बुरा मोड़ ले लिया। पंचायत वॉज कॉल्ड, पंचायत को वॉज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, सिंपल पास्ट का ये पैसिव सेंटेंस है, वॉज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म और वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का भी प्रयोग किया जाता है। सब्जेक्ट यहाँ पर पंचायत एक है इसलिए वॉज का प्रयोग हुआ है, प्लूरल होता तो वर का प्रयोग होता। तो पंचायत को बुलाया गया था, तो यहाँ पर देख सकते हैं क्यों बुलाया, टू डिसाइड जो है ये भी इन्फिनेटिव है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इन्फिनेटिव है। और यहाँ पर क्यों, रीज़न के सेंस में पर्पस यहाँ पर शो हो रहा है, रीज़न क्या उद्देश्य है, किस उद्देश्य से, किस रीज़न से, किस कारण से बुलाया गया। यहाँ पर ये जो इन्फिनेटिव है ना, इन्फिनेटिव का अपना अपना काम है, ये एड एडवर्बियल इन्फिनेटिव है, एडवर्ब के रूप में यहाँ पर आया है द इशू, यानी वो जो मुद्दा है उस मुद्दे के लिए जो है, उस मुद्दे के ऊपर फैसला लेने के लिए जो है पंचायत को बुलाया गया था। द पंचायत डिसाइडेड, पंचायत ने जो है फैसला लिया, निर्णय लिया, इन फेवर यानी के पक्ष में, ऑफ रामदास, रामदास के पक्ष में, फेवर मतलब किसी के पक्ष में जो है, तो रामदास के पक्ष में जो है पंचायत ने फैसला लिया। यहाँ पर डिसाइडेड वर्ब की सेकंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट का ये एफर्मेटिव सेंटेंस है। मनीराम हैड नॉट एक्सपेक्टेड, यानी कि मनी हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है, नॉट नेगेटिव बन गया, यानी कि पास्ट परफेक्ट का। जब हम पॉजिटिव बनाएंगे एफर्मेटिव सेंटेंस तो हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, जब हम नकारात्मक वाक्य बनाएंगे तो हेड के बाद में आपको नॉट लगा देना है। तो ऐसा उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था, आशा नहीं की थी, नहीं की थी। Maniram had not expected such ऐसे इनजस्टिस की, यानी ऐसे अन्याय की। तो ये पास्ट परफेक्ट का वाक्य है और नेगेटिव है। सो ही स्पोक, यानी स्पीक का मतलब होता है बोलना, स्पोक यानी बोला, सेकेंड फॉर्म है बोला, to the head of the panchayat, जो हेड है ना पंचायत का, उसको बोला। हु एडमिटेड, उसने जो है स्वीकार कर लिया, हु एडमिटेड स्वीकार कर लिया। क्या ये एडमिट की सेकेंड फॉर्म है, ठीक है। वी नो, हम जानते हैं, दैट कि रामदास हैज़ डन, उसने स्वीकार किया। अब क्या स्वीकार किया, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर दिया गया है। यहाँ पर जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये नो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, सिंपल प्रेजेंट टेंस का वाक्य। फिर हैज़ प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है, यानी कि प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है। Ramdas has done, अब सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए हैज़ आया है। यहाँ पर रामदास एक है, अगर प्लूरल होता तो हैव आता और उसके साथ थर्ड फॉर्म। तो Ramdas has done a wrong thing, यानी रामदास ने, हम जानते हैं कि रामदास ने गलत चीज़ की है। The decision was to teach him a lesson, जो डिसीजन है वॉज यानी था, टू टीच सिखाना, टू टीच यानी सिखाना, जैसे was were is am are, जो बी वर्ब्स होगी ना उसके बाद में भी इन्फिनेटिव आता है as a complement, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, ये इन्फिनेटिव है यहाँ पर भी। हिम अ लेसन, डिसीजन जो था वो किस लिए था, उसको सबक सिखाने के लिए था। Now you do what, now यानी कि अब तुम करो, ठीक है, वो हेड ने बोला ऐसा, नाउ अब तुम डू करो, व्हाट जो I suggest, जो मैं सजेस्ट करता हूँ, जो मैं एडवाइस देता हूँ, जो मैं सलाह देता हूँ, सजेस्ट करना वो करो। मनीराम एग्रीड, मनीराम जो है सहमत हो गया, ये एग्री की सेकंड फॉर्म है agreed. Accordingly and accordingly went, उसी के अनुसार, जैसा उसने कहा ना उसी के अनुसार वो वेंट गो की सेकंड फॉर्म गया, यहाँ पर टू प्रपोजिशन है, किसके पास? टू द रामदास, तो यहाँ पर टू प्रपोजिशन था, ये टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये इन्फिनेटिव है। Ramdas to offer a deal, Ramdas noun के बाद में टू ऑफर, गया, क्यों गया? यहाँ पर पर्पस, उद्देश्य, एक डील करने, एक सौदा, एक प्रस्ताव, एक सौदे का प्रस्ताव लेकर गया, ठीक है, क्यों गया? टू ऑफर, एक सौ, अ डील, डील मतलब सौदा, एक सौदे का प्रस्ताव लेकर गया। यहाँ पर जो है ये टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इन्फिनेटिव है, ठीक है। इन्फिनेटिव के अपने अपने काम होते हैं, जैसे मैंने, मैंने बताया नाउन के रूप में, ऑब्जेक्ट के रूप में, कॉम्प्लीमेंट के रूप में, एडवर्ब के रूप में, एडजेक्टिव के रूप में, इतने सारे काम हैं इन्फिनेटिव के। फिर आगे देखें फ्रेंड, अब क्या डील थी कि फ्रेंड रामदास आई अर्जेंटली, मतलब तुरंत ही, तुरंत ही मुझे नीड यानी ज़रूरत है थाउजेंड रुपीज़ की, मुझे तुरंत ही थाउजेंड रुपीज़ की ज़रूरत है। एल वाई से वाक्य की एंडिंग हो रही है, ये एडवर्ब है, यहाँ पर नीड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यानी कि सिंपल प्रेजेंट का ही ये वाक्य है। I will trade, will plus trade यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ट्रेड का मतलब व्यापार भी हो, होता है और यहाँ पर सौदा करूँगा, माय, अब ये जो है इसको ऑर्कार्ड बिल्कुल ना पड़े, ये है orchard, orchard for it, orchard का मतलब होता है बगीचा, बागान, फ्रूट ट्रीज़ और फलों के जो वृक्ष होते हैं वो उगते हैं, वो बागान, उसको बोलते हैं ऑर्चर्ड। वो लैंड यानी वो ज़मीन, उसकी बात है, तो इसको ऑर्कार्ड नहीं पढ़ेंगे, ऑर्चर्ड पढ़ेंगे। For it, I will trade my orchard for it, मतलब कि इससे मैं क्या करूँगा, इस थाउजेंड रुपीज़ से मैं अपना जो बागान है, मेरा जो बगीचा है फलों का, उस ज़मीन का, उसका मैं सौदा करूँगा। ये फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस का वाक्य है। इट हैज़, हैज़, हैव और हैड के साथ अगर थर्ड फॉर्म होगी तो वो परफेक्ट टेंस होगा, टेंस, परफेक्ट टेंसेस के अनुसार। लेकिन इनके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, वो तो स्टेट ऑफ पोजेशन यानी किसी के पास कुछ है या किसी के पास कुछ था, ऐसा वो शो करेंगे। तो इट हैज़ ग्रोव यानी इट, इट यहाँ पर इस ऑर्चर्ड के लिए यूज़ हुआ है, यानी इसमें क्या है, एक, इसमें है grove of 200 banana, banana plant, जो 200 बनाना प्लांट्स, 200 बनाना प्लांट्स है, उसका एक ग्रोव है इसमें। अब ग्रोव का मतलब बाग है, वृक्षों का जो गोलाकार झुंड होता है, यानी पास पास में एक साथ जो है फलों के वृक्ष जो उगे रहते हैं वो ग्रोव। अब ऐसे कह सकते हैं कि बाग किसका, बनाना प्लांट्स का बाग है इसमें, किसमें, इस ऑर्चर्ड में। फिर आगे देखें, ये सिंपल प्रेजेंट का ही पॉजिटिव वाला सेंटेंस है। टेक इट, टेक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, गिव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टेक इट यानी इसे लो, एंड गिव मी मुझे दो, द मनी यानी उसको ले लो, जो बनाना प्लांट्स का ग्रोव है, बाग है, उसको ले लो।
और मुझे वो पैसे दे दो। Give me the money. Ramdas liked, like की सेकेंड फॉर्म यानी कि पसंद आया, द डील वो सौदा उसे पसंद आया। ये सिंपल पास्ट का वाक्य है। ही बॉट, बाय की सेकेंड फॉर्म खरीदा, सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस है। द बनाना ग्रोव फॉर, अब फॉर के बाद में कितने में खरीदा, थाउजेंड रुपीज़ में, थाउजेंड, वन थाउजेंड रुपीज़ में उसने वो बनाना ग्रोव खरीदा। फिर आगे देखें, आफ्टर सम टाइम्स यानी कुछ समय बाद, द प्लांट्स जो पौधे थे, बोर, ये सेकंड फॉर्म है बेयर की, बी ई ए आर, इस बेयर की बोर सेकंड फॉर्म है। बोर यानी देना, क्या देना, फल और फूल देना। बनाना बंचेस, बनाना के जो गुच्छे थे उस प्लांट्स ने दिए। फिर ये सिंपल पास्ट का ही एफर्मेटिव सेंटेंस है। मनीराम रीच्ड, रीच की सेकंड फॉर्म पहुंचा, देयर यानी वहाँ, विद के साथ, किसके साथ, मैनी अदर पीपल यानी अन्य, कई अन्य लोगों के साथ, एंड कट ऑफ काट दिया, ऑल सारे, द बंच सारे गुच्छों को काट दिया। रामदास, तो ये सिंपल पास्ट का ही वाक्य चल रहा है। रामदास, कट की तीनों फॉर्म कट ही होती है। रामदास कंप्लेन्ड, शिकायत की, किससे की, टू द पंचायत, पंचायत से शिकायत की। द पंचायत मीटिंग, मीटिंग का मतलब यहाँ पर सभा है, एज ए नाउन इस मीटिंग का यूज़ हुआ है। Was called, was plus verb की थर्ड फॉर्म सिंपल पास्ट का पैसिव का वाक्य है। पंचायत की जो सभा थी उसको बुलाया गया था। एंड आफ्टर हियरिंग, सुनने के बाद, यहाँ पर आफ्टर के बाद में हियरिंग है, ये जिरंड है। जैसे प्रपोजिशन के बाद में जब वर्ब में आईएनजी लगा रहता है तो वहाँ पर जिरंड का प्रयोग होता है। अब जिरंड क्या होता है, अगर ऐसे बात करें, जिरंड किसी एक्शन के बारे में जब हम बात करेंगे तो उस एक्शन में आईएनजी लगा देंगे और उसको नाउन बनाना पड़ता है, तो उसे ही जिरंड कहते हैं। सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में यूज़ होता है और प्रपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में भी इसका यूज़ होता है, तो ये जिरंड है। Both the sides the headman said, यानी दोनों उस मीटिंग को बुलाया, पंचायत की सभा को बुलाया, और फिर बाद में जो दोनों तरफ की जो हियरिंग है सुनने के बाद जो है, जो हेडमैन था उसने कहा, वाई रामदास, क्यों Ramdas, how are you complaining now, तो आर वर्ब में आईएनजी यानी प्रेजेंट का ये कंटिन्यूस टेंस का वाक्य है। How are you complaining now, कि अब तुम जो है शिकायत क्यों कर रहे हो। इफ़ यदि the calf can belong, belong किसी का होना, यानी जो काफ है, जो बछड़ा है गाय का, वो जो है बिलोंग यानी संबंधित होना, तो संबंधित हो सकता है टू यू यानी तुम्हारा हो सकता है। तो इवन आफ्टर, इवन आफ्टर इसके बाद भी, किसके बाद भी, द सेल बिक्री के बाद ऑफ द काउ यानी काउ की बिक्री के बाद भी जो बछड़ा है, काफ है, वो तुम्हारा हो सकता है। देन सिमिलरली सेम उसी की जैसे मनीराम शुड बी, शुड के बाद में यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है, यहाँ पर बी का प्रयोग हुआ है, शुड बी। बी के बाद में यहाँ पर जैसे हम is am are was were के बाद सब्जेक्ट की अवस्था स्टेट के बारे में बात करते हैं, कोई एक्शन नहीं होता ना, सेम वैसे ही शुड के बाद में बी है और इसके बाद में भी कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होगा, या एडजेक्टिव का प्रयोग होगा या नाउन का प्रयोग होगा, सब्जेक्ट की स्टेट के बारे में ही बात करेगा ये शुड बी। तो Maniram should be the owner यानी मालिक होना चाहिए of the produce of the banana plants. Produce, produce का क्या मतलब होता है, यानी जो इसकी पैदावार है, जो उपज है किसकी, बनाना प्लांट्स की, उसके ऊपर उसका हक होना चाहिए आफ्टर देयर सेल यानी उसकी बिक्री के बाद भी। रामदास हैड नो रिप्लाई यानी किसी के पास कुछ था तब हम हैज़ हैव हैड का प्रयोग करते हैं विदाउट एक्शन वाले सेंटेंसेस। अब किसी के पास कोई जवाब न होना तो वहाँ पर भी हम हैज़ हैव हैड का प्रयोग कर सकते हैं, तो कोई जवाब नहीं था, रामदास हैड नो रिप्लाई। तो यहाँ पर ये स्टोरी कंप्लीट हो जाती है। यहाँ पर मॉरल दे रखा है, it is all right, all right है मतलब ठीक है, टू बी मतलब होना, क्लेवर, टू बी के बाद में कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होगा, क्लेवर होना कि बुद्धिमान चतुर चालाक होना ठीक है, लेकिन बट बीइंग ओवर क्लेवर यानी अधिक बुद्धिमान चतुर बनना, बीइंग यानी होना, यहाँ पर बी में आई एन जी लगा है तो ये भी क्या है, ये एज अ सब्जेक्ट बीइंग का यूज़ हुआ है, यहाँ पर ये भी जिरंड है, नॉट गुड यानी being over clever is not good यानी ओवर क्लेवर होना, अधिक चालाक चतुर होना वो अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर ये थी आज की स्टोरी। मैंने कोशिश की कि सारे जो टेंसेस के स्ट्रक्चर है उनकी हेल्प से सारे स्ट्रक्चर को समझाने की, तो उम्मीद है आपको समझ में भी आए होंगे।